हेलो फ्रेंट्स आज हम बैट गाई यह 2001 की कोरेन मुवे एक्स्प्रेंग करने वाल है इस मुवे में गैंग्स्टर एक लटकी को देखता है पर इन दोनों में लड़ाई हो जाती है इसके बाद गैंग्स्टर इसे हमेशा के लिए फसा लेता है यह एक अजीवी तरह की लव स्टोरी है तो चलिए इसे एक्स्प्रेंग करना स्टार्ट करते है मुवे स्टार्ट होती है और हमें हमारा में क्यारेक्टर हान रस्ते से जाता हुआ दिखता है वो city में आता है जरा hangout करता है हान गैंस्टर है और ये prostitution की ये drinking चलाता है हान जब रस्थे से जारा होता है तो उसे सुन दिखती है सुन हमारी और एक main character है सुन को देखते ही वो उससे बहुत ही attracted हो जाता है सुन पेंच पेटी हुए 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 हान अपने घर पर आता है वहाँ उसके दो फ्रेंड्स हमें दिखाई देते हैं इसे बहुती गुसा आया हुआ होता है तो खिड़कियों तोड़ देता है नेक्स देन जहाँ पर उसे सुन मिले थी उसे जगा पर जाकर बेट जाता है उसे सुन फिर से दिखती है तो उसका पीछा करने लग जाता है उसका क्या रूटिन है यह वो जान लेता है सुन जब लाबररी में होती है तब हान अपने फ्रेंड के साथ वहाता है हान का फ्रेंड एक वालेट लेता है और सुन के पास जाकर रख देता है यह wallet रग कर वहाँ से चला जाता है और सुन थोड़े देर बाद इससे देखती है इससे जरा लाला चा जाता है और यह wallet उठा लेती है बात्रूम में जाती है और सब पैसे count करने लग जाती है इसके बाद एक आदमी इस wallet को ढूंडता है और यह सुन को spot कर लेता है सुन की बीचे बीचे भागने लग जाता है सुन भी बहुत दूर तक भागती है पर एक जगा वो रुख जाती है अब यह आदमी wallet check करता है कहता है तो यहाँ तो बहुत सारे पैसे थे इसमें एक check भी था जो 10,000 डॉलर्स का था अब मेरे सारे पैसे कोन देगा वो सुन को धमकाने लग जाता है सुन को कहता है कि अब तुम क्या करोगी सुन भागने की कोशिश करती है पर वो कही भी जा नहीं सकती है यह आदमी कहता है कि तुम कुछ भी करो कहां से भी पैसे लाओ या तुम्हें लेना पड़े तो लोन ले सकती हो सुन कहती है कि मुझे कोन लोन देगा ये आदमी कहता है कि मैं कुछ लोगों को जानता हो जो तुम्हें लोन दे सकते है ये आदमी फिर गैंग के पास उसे लेकर आता है यहाँ पर एक contract वो sign करती है जिसमें लिखा होता है कि अगर वो पैसे pay नहीं कर पाई तो उसकी body पर पुरा gang का हक होगा यह जो सब land था यह hun का ही था यह आदमी भी hun नहीं plan किया था अब सुन बड़े trouble में first जाती है हन उसका यह जो business है यह रस्ते पर चलाता है यहाँ पर जब पुलिस आता है तो उसका friend मियोंग आगे जाता है और पुलिस को रिश्वत वेगरा देख कर आता है अब नेकसिन में हम देखते है कि सुन गैंग के आदमी के पास है सुन पैसे नहीं दे पा रहे तो अब यह पुछता है कि तुम आप ग्या करो की यहाँ से भागने कोशिश करती है पर यह उससे पकड़ लेता है यह उससे जबरदस्ती इंटिमेट होने कोशिश करता है पर सुन अबना नाम बता नहीं रहे होती है तो उससे बहुत मारती है इसके बाद सुन सब कुछ बात करने लग जाती है इसके बाद सुन के लिए हो शॉपिंग करते है और उसे भी शॉप में डिस्प्ले के लिए रख देते है रस्ते से एक आदमी जाता है और सुन को चूज क पूछता है, तो हान अपने फ्रेंड को बेचता है, यह आदमी मार नहीं रहोता, तो हान का फ्रेंड उसे बहुत मारता है, और वहां से निकाल देता है, अब सुन की पौश उससे पात करती है, पुछती है कि इसा तुम क्यों कर रही हो, सुन केती है कि मेरे फरस टाइम पे boyfriend के साथ intimate होना है अब या रेंज गरवाया जाता है उसका boyfriend एक गाड़ी में उसके साथ होता है यह पूछता है कि आचानक तुमने मुझे क्यों बुलाया है सुन इसे हग करती है पर यह सब हान भी देख रहा होता है हान को jealous मेंसुस होता है तो सुन के boyfriend के पास जाता है और उसे बहुत मारता है अब भी सुन हान को देख नहीं पाई है अब सुन की boss एक आदमी को जबरदस्ती उसके पास भेशती है हान उसके पास जाता है और पुछता है कि तुम यह सब क्यों कर रही हो यह boss कहती है कि उसे उसकी ओकाद पता जलनी चाहिए इसके बाद यह आदमी सुन के साथ जबरदस्ती इंडिमेट हो जाता है नेक्स दिन हान सुन के पास जाता है सुन को ड्राइंग करना अच्छा लगता है तो उससे एक ड्राइंग बुक को देखकर आता है हान अपने फ्रेंड्स के साथ बेठा हूँ होता है इसमें से एक फ्रेंड का नाम होता है मियूं मियूं कहता है कि बहुत ही ब्यूटिफुल है वो हमेशा से कॉलेज गर्ल को डेट करना चाता था सुन उसे बहुत ही पसंद है यह वो हान को कहता है सुन अपने रूम में अकेले होती है और ड्राइंग देख रही होती है हान मी मिरर के पीछे से उसे आउसर करता रहता है हम फिर दिखता है कि सुन के पास हान का फ्रेंड मियूं आ जाता है मियोंग अब सुन के साथ इंटिमेट हो जाता है और कहिता है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे लगता है कि मैं ही तुमारे इस सिचुएशन के लिए रिस्पॉंसिबल हूँ जो भी सब हुआ था यानि कि हान ने सुन को फसाया था यह सब कोछ वो सुन को बता देता है बहुत ही दुखी हो जाती है वो बहुत रोती है उसकी बॉस जब उसके बास जाती है तो सुन के थी है कि इस जगा पर में क्यों हूँ तुम मेरे साथ ये सब क्यों कर रही हो ये बॉस फिर चेट जाती है और उसकी बॉड़ी उसे दिखाती है बॉस के बॉड़ी पर भी बहुत सारे स्कार्स है सुन की तरह ही इसने रेजिस्ट किया था इसी वज़े से उसे बहुत मारा गया था सुन अब बहुत दारूपी थी है और सो जाती है रात में हान उसके पास आकर बैट जाता है सुन थोड़ी से उठती है और हान पर ही उल्टी करते थी है इसे बाद हान दुसरी औरत के साथ intimate होने की कोशिश करता है पर उसे गलत लगता है और वहां से चला जाता है देज दिन सुन जब रेडी होती है तो उसे बहुत ही depressed मैसूस होता है इसीशी की तरफ देखने लग जा होता है तो उसे वहाँ एक camera मिलता है यह camera हैं की दूसरे friend यून ने लगाया होता है इन सब लड़कियों के जो बहुत है यह यून को बहुत मारती है यून जब वहां से चला जाता है तो मियूंग हां को समझाता है वो कहता है कि इसके father को cancer है इनकी इलाज के लिए बहुत सा काम करती है इसे जगडा करती है इसे slab भी हो कर दे दी है मियून अब अपने friend से बात कर रहा था है कि क्या मुझे हान को जाकर बता देना चाहिए कि मैं यून से बहुत प्यार करता हूँ म्यून हान के पास जाकर कहे भी देता है वो कहता है कि सब कुछ सही रहा तुम्हें उसे शादी भी करने माला हूँ तुमने उसके साथ जो भी किया इसके लिए मैं तुम्हें माफ कर दूँगा म्यून अब सुन के पास जाता है और अपनी सब feelings उसे बता देता है सुन इस फर विलिव नहीं करती सुन फिर कहती है कि अगर सच्छूस में तुम मुझे यहाँ से बाहर निकलने में मदद करो म्यून फिर सुन को बाहर निकलने में help करता है और सुन वहाँ से चली जाती है सुन अपने घर के पास ही होती है तभी हान उसे फिर से उठा लेता है म्यून को जब पता चलता है कि हान सुन को लेने के लिए गया है तो वो कहता है कि यही भी सही ही होगा मैं उसे बहुत ही मिस कर रहा हूँ हान सुन को बीच पर लेकर आता है बीच पर हम देखते है कि रेट ट्रेस में एक लड़की है यह लड़की समुंदर में जा रही है और हान इसे ही देख रहाता है जिस स्पॉट पर वो बेठे हुए होते है तो फाड़ी होई फोटोग्राफ सुन को वहां मिलती है यह उठा लेती है और रख लेती है सुन हान को कहती है कि प्लीज मैं जाने दो पर हान उसे फिर से वापस लेकर आता है इस राद हान सुन के पास आता है यह आकर वो रोने लग जाता है रो रो कर ही सो जाता है हान के गैंग का जो औरिजनल बॉस था यह जेल में गया था और वो छोट कर वापस आ चुका है यह जब एरिया में आता है तो सुन के पास जाना चाता है हान को यह सही नि लगता तो अपने फ्रेंड को भेश कर अपने बॉस को बाहर निकाल देता है बॉस का एक राइड हैंड आदमी होता है जो हान को बहुत इंजूर कर देता है इसके बाद वो और हान इन दोनों में 1-2-1 फाइट होती है इस फाइड में हान एक पेपर को ही चाकू की तरह शेप देता है और इस आदमी को मार डलता है अब बॉस कहता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बदलियो उसे जॉब देकर वहाँ से चला जाता है बॉस ने प्रिटेंड दो किया है कि हान को उसने माफ कर दिया है पर एक्चुल में उसने उसे माफ नहीं किया होता एक आदमी को भेजता है जो एक बहुत बड़ा शीशा लेकर जा रहा होता है हान के बास जाकर उसके पेट में ही ये डाल देता है हान बहुत ही इंजोर्ड होता है पर उसे प्रॉपर मेडिकल अडेंचन मिल जाता है अब नेकसिन पे हम देखते है कि यून और मियूंग ये दोनों फ्रेंड हैंग आउट कर रहे होते है वह आपर पुलिस हपता लेने के लिए आता है यून हर एक पुलिस को हेट करता है ये पुरी हेट पुलिस को पता चलती है ये पुलिस कहता है कि ऐसे मुझे क्यों देख रहे हो मियून पुलिस को रोकता है और कहता है कि उसकी आखे ही वैसी है तुम इसे इग्नोर कर दो यून पुलिस पर बहुत ही चिड़ गया आता है तो रात में जाकर उस पुलिस को मार कराता है हान को जब यह बात पता चलती है तो उसे बहुत गुस्ता आता है यून अगर जेल में गया तो उसके बुरी लाइब बरबाद हो सकती है यून के फादर भी विमार रहते हैं, उस पर हान को तरस आता है, और यून की जगा पर अब हान जेल में जाने वाला है, हान ओल्रेटी जेल में जा चुका है, तो इस बार उसे फासी होगी, हान को डेत्रो में डाल दिया जाता है, सुन को हान के बारे में जब पता चलता है, त सुन उस पर चीड कर बोलती है कि आप तुम निकलना है। पर सुन मानती नहीं। सुन ने बीच से जो फूटोग्राफ ली थी, इसमें हान है और एक लड़की के साथ है। यह वही लड़की है जो हान बीच में देख रहा था। नेकसिन में हम देखते हैं कि इनके एरिया में और एक पुलिस वाला ब्राइब लेने के लिए आता है वो डिसाइड करता है कि अब इस पुलिस ओफिसर को मार देगा और जेल में चला जाएगा ये अब इस पुलिस ओफिसर को मार देता है और जेल में आ जाता है जेल में भी परियून की उसकी इन्मेंट के साथ नहीं जमती, तो यहाँ भी वो बहुत मार खाता है, हान का आज मरने का डे आजाता है, यहाँ भरियून बहुत ही तमाजा ख़ड़ा करने लग जाता है, जब उसे शान करने लिए गाड वहा जाता है, तो गाड को ही जेल में बन करकर वो बाहर निकलाता है वो हान के पास आता है और हान को मारने लग जाता है वो हान को कहता है कि अब तुम सच बोल दो तुम्हेरे लाइब बस सकती है इसे बाद हान सब को सही से कनफेस करता है और जेल से बाहर आ जाता है हान फिर से मिरल के बीचे के रूम में जाता है और सुन को देखता है सुन को न्यूज मिलती है कि हान अब बाहर निकल चुका है हान फिर सुन के पास जाता है और इसे देखकर ही खुश होती है इसे हग करती है और रोने लग जाती है नेगस दिन हान सुन को गाड़ी में बिठाता है जिस जगावर सुन को उसने पहली बार देखा था वहीं उसे छोड़ देता है इस बार सुन को लेने के लिए कोई भी नहीं आने वाला याने कि सुन को सही में उसने फ्री कर दिया है मियोंग सुन से प्यार करता था हान को कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया मियोंग को लगता है कि हान ने सब कुछ बरबात कर दिया है राद में ड्रंक हो जाते है और इन दोनों की फाइट हो जाती है इस फाइट में मियोंग हान के पेट में जाकू डाल देता है हान खुन से लटपद होता है और वो आगे चला जाता है हान फिर अपना इलाज करवाता है कि हान ने सुन को जिस बीच पर लाया था उसी बीच पर सुन पहुच जाती है जिस पॉट पर उसे फोटोग्राफ के पीसेज मिले थे इनी पीसेज को ढूनने लग जाती है सारे पीस सुन को रियलाइज होता है कि उससे बहुत प्यार करता है जिस ड्रेस में हान की गल्फरंड की फोटो होती है वही ड्रेस यून बाय करकर आती है यह वो पहन कर बीच पर नजर रखती है थोड़ी दिर में वहाँ हान भी आता है हन की पास आती है और बेट जाती है इसके बाद हम देखते है कि हन एक ट्रक पाई करता है यहाँ पर वो बिस्तर दक्या वगरा सब कुछ लगाता है यानि को यहाँ रह सके यहाँ पर रहने खाने के लिए जो भी सब चीज़े होती है यह सब वो रख देता है हन और यून यह दोनों नई लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक नई सीटी में जाते हुए में दिखते है सब को लगता है कि हन अब मर चुका है तो उसे आप ग्यायंग में रहने की कोई भी जरुवत नहीं है हमने मूवे में देखा है यह उनको फ्री कर दिया गया था पर फिर भी वो वही जगा पर आ गई अगर वो फिर से रियल वर्ल्ड में जाएगी तो वहावर रहे नहीं पाएगी हन और सुन दोनों फ्री हो जाते हैं और एक दूसरी के साथ वो जिन्दगी बिताने वाले हैं यह एक अजीब ही लव स्टोरी थी जिसे कोई भी जस्टिफाइए नहीं कर सकता यही आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजएगा मैं बहुत सारी मूर्ज लेकर आत रहत हौ तो फ्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दिजए और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूरी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया